दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले I request you कि अगर आप हमारे चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज सब्सक्राइब टो आर चैनल और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज डू हिट लाइक बटन और प्रेस दे बैल आइकन टू तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं Bacteria with a tuft of flagella at one end उसको हम क्या बोलते हैं Actually हमारे पास जो flagella की arrangement होती है बैक्टीरियास में वो चार तरह की होती है एक होता है monotrichus एक होता है amphitrichus एक होता है lofotrichus और एक peritrichus जो monotrichus होता है उसमें क्या होता है For example, हमारे पास एक bacteria है यह bacteria बैक्टीरिया में अगर एक single flagella किसी भी एक end से एक single flagella arise हो रहा हो या था वो इस end से हो या फिर एक इस end से हो किसी भी end से अगर एक single flagella arise हो रहा होगा तो उसको बोलेंगे monotricus दूसर होता है emphitricus emphitricus में क्या होता है bacteria के दोनों end से एक-एक single flagella जो है, वो single flagella for both end, दोनों end से एक flagella rise हो रहा होगा, तो उसको बोलते emphitricus, emphi का मतलब ही होता है both, तो एक flagella each side से, एक flagella each side से तो उसको बोलते हैं Amphitricus, एक होता है Lophotricus, लोफोट्राइकस में क्या होता है कि एक tuft of A bacteria है, तो tuft of FLAGELA एक गुच्छा होता है पूरा FLAGELA कहा, एक ही end से जो है, एक ही end से tuft of FLAGELA arise हो रही होते हैं, तो उसको बोलते है Lophotricus, एक four type होता है Peritricus, Peritricus में क्या होता ह है कि bacteria में multiple FLAGELA पूरी body से arise हो रही होते है, peri का मतलब होता है periphery पे, उसके आसपास उसके जो outer layer है, उसके हर जगा से FLAGELA arise हो रही होता है, उसको बोलते है Peritricus, तो यह तो थे हमारे चार तरह की arrangements, FLAGELA की around the body of bacteria, तो इसको हम इस question में क्या पूच्छा हो है, bacteria with the tuft of FLAG प्रेज में देख सकते हैं, तो एक tuft पर प्रेजेंट भी मैंने बताया है, उसको बोलते है low for trichus, next question है, psycho grains are obtained from, अब psycho grains क्या होता है, साबूदाना, साबूदाना जो होते हैं, वो किस से obtained होते हैं, साइकस से, पाइनस से, फरन से, या मौस से, actually, साबूदाना जो होते है, व पीच वाला portion होते है, जब हम उसको transfer section में काटते हैं, तो बीच में pit होते हैं, इस pit को क्या करते हैं, कट करने के बाद, pit को extract करते हैं, उस pit की grinding करते हैं, grind करने के बाद, उसको as a floor, सुखाने के बाद, floor सा निकाल लेते हैं, उसके अंदर से, आटा सा बना लेते हैं, उसको खाने के बाद, उसके अंदर से, जितना भी starch present होते हैं, उसको wash कर लेते हैं, और फिर बाद में साबुदाना हम extract करते हैं, तो किस से मिलता है, यह साइकस के plant से, हमें sago grains, जो हैं, वो मिलते हैं, next question क्या है, in Euromastix, cloaca is divided into, अब Euromastix क्या है, Euromastix, एक genus है, किसका African and Asian lizard का जिसको हम dab lizards भी बोलते हैं, और spiny tail lizard भी बोलते हैं, जिनकी tail जो है, वो बहुत spiny सी होती है, ठीक है, अब उसका cloaca, cloaca means यह opening होती है, एक chamber की outlet होती है, जो किसकी intestine, urinary और genital tract की opening जो होती है, टेल के पास, उसको हम cloaca बोलते हैं, तो Eurometrics के अंदर, cloaca जो है, कितने parts में divided है वो जो होता है, वो तीन parts में divided होता है, वो कौन-कौन से होते हैं, coprodium, eurodium और proctodium, तो इसका answer होगा C, जो हमारे पास lizard होती है, उसका जो cloaca होता हो, तीन parts में divided होता है, next है, in which of the following stem is divided into nodes and internodes, इन में से कौन सी ऐसी stem है, जो divide होती है, nodes और internodes, जैसा कि आप इस image में देख स हैं, और nodes, दो nodes के बीच में एक internode दिख रही है, कहीं सारी nodes है, number of nodes, internode is present between the two nodes, जैसे आप यहां दिख रहे हैं, equisitum का plant में आपको nodes दिख रही हैं, दो nodes के बीच में आपको एक internode दिख रही है, तो वो जो है, वो property है, equisitum की, next question है, कि during cell division, capsules are formed in capsules, cell division के time पे किस में बन अब यह जो cap cells है, during cell division, cell division के time पे, जब reproduction हो रही होती है, vegetative reproduction के time पे, या फिर fragmentation के time पे, तो क्या होता है, एक ring-like structure बनता है, top of the cylindrical cell, एक undogonium के अंतर जो cylindrical cells होता है, जैसा आप इस image में देख सकते हैं, कि cylindrical cells के top के उपर, हमारे पास एक epical cap बनती है, cylindrical cells में, तो उसको हम बोलते हैं, cap cells, यह cells होती है, that cells seen in the filaments of algae, जो कि एक undogonium है, undogonium में एक algae है, उनके जो filament है, उसमें हमें cap cells दिखती हैं, during fragmentation, and these results from the distinct form of cell division, जो कि क्या होता है, cell division के time पे, वहाँ पे ring बनना शुरू हो जाती है, नए cells, जो नए cells बनते हैं, तो उसके आसपास rings बनती है, prior to nuclear division, इसका अंसर हुआ, eudogonium अगर आपको हमारे इस lecture से कोई नई चीज़ सेखने को मिल रही है, तो प्लीज सब्सक्राइब करना बहुत बूलना, and do hit the bell icon also, ताकि हमारी latest video आप तक time to time पहुंच सके, तो चलिए, आगे continue करते हैं, next question next question है, gestation period of rapid, is rapid का gestation period जाओ कितना होता है, अब gestation period क्या होता है, gestation period वो period होता है, जब embryo के अंदर development start होती है, या फिर हम क्या देते हैं, the time of conception, from the time of conception, कब तक, जब तक बर्त होता है, उस बेबी का, इस period को हम बोलते हैं, gestation period, ये gestation period अगर हम बात करें, human beings के अंदर, वो कि 50 days का होता है, मतलब, around almost 9 months का gestation period होता है, human के अंदर, अब इसने पुछ है, rabbit के अंदर कितना होता है, rabbit के अंदर होता है, 28 से 32 दिन का gestation period, rapid के अंदर होता है, अगर हम बात करें, दूसरे animals की, तो आप इस table में देख सकते हैं, कि gestation period, camel में कितना जादा होता है, सबसे जादा camera के अंदर, 406 days का camel के अंदर होता है, अगर जिराफ में देखें, 395 to 425 days का होता है, cow में देखें, cow में 280 days का gestation period देखने को मिलता है, goat के बात करें, goat में 151 का, human में 266 का, आप इसको note कर सकते हैं, इसका screenshot ले सकते हैं, यह आपको next, maybe PGT के upcoming exams में भी आ सकता है, इन में से किसी का gestation period बताओ, तो आप इसका screenshot ले लो, rabbit के अलावा इन में से किसी का भी आ सकता है, mammals में especially, अब बात करते हैं, next question, endoskeleton of scolidone made up of, scolidone के है, scolidone एक fish है, जो की cartilaginous fish है, मतलब, जिसका जो skeletal system है, वो cartilage का बना हुआ है, ना कि bone का, तो scolidone जैसे आप image में देख रहे हो क यह scolidone fish है, जो cartilaginous है, तो इस का अंसर है cartilage, next है, which of the fungus is used in making of bread, एसी कोंसी fungus है, जो bread में, bread को बनाने में हम यूज करते हैं, जब bread बनते हैं, उस तो उसमें वो fungus होती है, तो वो है yeast, वो कैसे बनती है, देखो, यह reaction दिख रहे है, तो इसमें कहाता है, yeast को, जब हम, फ्ल वो sugar, उस, वो yeast क्या करता है, उस sugar के साथ कुछ एक optimum temperature में carbon dioxide release होती है, जो कि duff को फुला देती है, rise कर देती है, मतलब yeast जो है, yeast sugar के साथ react करके, यह bread की making process जो है, वो complete करती है, तो इसका अंसर है yeast, next है, the family leguminacy is economically important as its member produced, जो leguminacy family है, वो economically important है, क्यों, क्यों, यह क्या produce करती है, इसके member जो है, वो क्या produce करते है, cereals, oils, fibers, और pulses, जो leguminacy family के member है, वो mainly pulses produce करते है, इसलिए वो economically important है, next है, जो है, कि seat worm, seat worm जो है, is alternative name of, किसका दूसरा नाम है, seat worm जो है, वो actually pin worm का नाम है, जिसको हम antirobeus भी बोलते हैं, antirobeus एक scientific name है, जिसका दूसरा common name है, thread worm, इसको हम thread worm भी बोल देते हैं, यह thread की तरह दिखते हैं, इसको, यह actually है, कि antirobeus जो है, यह antirobeus जो है, एक nematode है, एक roundworm है, जो कि एक intestinal parasite है, जो क्या है, human की intestine जो है, उसका parasite है, उसके अंदर रहता है, it inhibits intestine of human, ठीक है, यह various disease cause करते हैं, जैसे antirobeuses, जाए antirobeus जो होता है, इसका मज़ होता है, intestine, तो यह antirobeuses cause करता है, जो कि, इसको अंदर रहुआ पिनworm, जो को हम thread worm भी बोलते हैं, तो next time pinworm की जगा है, वहाँ पे thread worm भी आ सकता है, thread worm आएगा, यह फिर antirobeus भी आ सकता है, next question क्या है, next question क्या है, next question है कि Tania, Saginata, जो Tania की दो species का नाम दिया, यहाँ पे Tania, Saginata और Tania Solium, जो Saginata है, वो Solium से कैसे differ करती है, कैसे अलग है, as it lacks, तो इसमें, रोस्टेलम जो होता है, रोस्टेलम अपसेंट होता है, ठीक है, रोस्टेलम क्या है, रोस्टेलम जो है, एक knob-like protrusion है, knob-like extension है, जो कि anterior surface से निकलती है बहर, और वो spiny structure है, ठीक है, जब वो retract होता है, तो वो एक hook-like, रोस्टेलम एक पूरी एक row होती है, circular manner में, तो hooks present होते हैं, जो कि उसके prey के साथ, जो कि उसके host के साथ attachment में help करते हैं, ठीक है, यह जो रोस्टेलम है, रोस्टेलम तेनिया सोलियम में present होता है, लेकिन Saginata में absent होता है, इसलिए यह दोनों differ करते हैं, बाकि ज़्या अगरिकस भी बोलते हैं, तो हम मश्रूब में as a vegetable, यूज करते हैं, जो कि एक edible होती है, फंगस, तो इसका अंसर है, अगरिकस A, नेक्स्ट है, वेन अ वायरस अटेक्टीरियम, जब वायरस बैक्टीरिया पे अटेक करते हैं, तो कौन सा ऐसा material है वायरस का, जो बैक्टीरि के अंदर enter कर रहा है, ऐसे protein coat वहीं रहता है, जो enter करता है, पार्ट वो होता है, nucleic acid of virus, जो host के अंदर enter करके, उसके host के DNA के साथ मिलके, उसी की ही replication machinery को use करके, अपने number increase करता है, कैसे DNA replication करवा के, और अपने number increase करवाने के बाद, वो वायरस multiply कर जाता है, और उस host से बाहर निक करता है, दोस्तों मैंने एक already animated video बनाई हुई है कि कैसे वायरस अपने host को या फिर किसी organism को infect करता है, और कैसे अपना nucleic acid या genetic material insert करता है, उस organism के अंदर, तो आप उपर i button पर click करके, इस video को देख सकते हैं, next question है, which of these cell organelles also known as dictyosome, इन में से कौन सा ऐसा cell organelle है, जिसको हम dictyosome भी बोलते हैं, तो वह गोलगी body, dictyosome होता क्या है, dictyosome एक net like structure है, जो कि flat होता है, membrane bound cavity present होती है, जो कि एक cavity है, जो कि membrane bound है, ठीक है जिसको हम sister ने बोलते हैं, आपने सुना होगा sister ने, जो कि गोलगी bodies मे के अंदर, for further transport, अगर जो transport होंगी, proteins transport होती है, तो वो इसके अंदर stored रहते हैं, modification होती है, proteins की, फिर वो sorting होती है, उनकी arrangement होती है, मतलब, फिर वो pack होते है, vesicles के अंदर, वो सब कुछ दिखती हो, जो हम के अंदर, या फिर गोलगी bodies के अंदर हो रहा है, मतलब, गोलगी body is also known as दिखती हो जाओ, next आता है, cadmium pollution is associated with the disease, इन में से कौन से ऐसे disease है, जो cadmium pollution से associated है, तो एक disease है, itai itai, itai itai disease में क्या होता है, itai itai disease में mainly which is caused by the cadmium exposure, थिप हम cadmium से exposed होते हैं, तो ये disease होती है, ये disease सबसे पहले रिको गुनाइज होई थी जैपान के अंदर, और ये disease mainly in humans मे होती है, जो कि industrialization में है, और जो mainly cadmium से exposed होते हैं, इस disease में mainly होता गया है, इस disease में osteomalacia होता है, जिसमें severe bone pain होते है, और renal tubular dysfunction होता है, और osteoporosis होती है, जिसमें calcium bone में से निकलता है, और bones कमजोर होना शूर होती है, तो इसलिए इसका अंसर जो है, itai itai, next question है कि system controlling the involuntary action of the internal lasun, जो internal organ है, उसका involuntary action है, उसका जो involuntary action है, उसको कौन सा nervous system जो है, वो control करता है, nervous system माया पास दो types के आमने पढ़े है कि central nervous system का, peripheral nervous system, Central में तो मारे पास Spinal Cord, Brain और Brain Stem होजाती है Perifil में मारे पास दो आते हैं Autonomous Nervous System और Somatic Nervous System अब ऐसा कौन सा सिस्टम है जो Internal Organes को Control करता है तो Autonomous Nervous System जो होता है वो Regulate करता है Involuntary Processes को Including Heart Rate, Respiration Digestion and Pupil जो आँख में present होता है Pupil उसकी Contraction और Relaxation को तो जो भी ऐसे Action जो हमारे Control में नहीं है जो अपने, अब Digestion है Digestion हम नहीं करवाते Digestion अपने आप हमारे स्टमक में हो रही है इंटेस्टाइन में हो रही है तो उसमें हमारा कोई Control नहीं है ठीक है Respiration Respiration में हमारा Control नहीं है Heart Rate, जैसे हम सारे के सारे क्या है यह Involent Reactions है तो यह कौन कंट्रोल करता है यह करता है Autonomous Nervous System मतलब Autonomic Nervous System तो इसका अंसर हुआ C Next है Numatophores are special type of modified roots which help in अब Numatophores के है Numatophores एक ऐसे special type की roots होती है जो की Upward Direction में निकल के आती है ठीक है? Ground में से तो roots actually जाती है Downward लेकिन Numatophores एक ऐसे roots है जो Ground में से Upward निकल के आती है और वो किस के लिए आती है में लिए Respiration के लिए एक Numatophores special type की roots है ठीक है? Modified root बोलती है अक्चली इनको तो यह Respiration के लिए Ground में से Upward Direction में निकल के आती है जैसे आप इस image में देख सकते हो Next है Eutherian Mammals अब Eutherian Mammals क्या होते है Eutherian Mammals या फिर Eutherians बोलती है Eutherians are different from other mammal group जैसे कि मारे पास monotremes आते है marsupials आते है जैसे kangaroos गरार होगे इन से अलग होते है Eutherians मतलब यह जो marsupials and monotremes है यह जो non placental होते है ठीक है non placental यह egg lay करते है लेकिन जो Eutherian Mammals है वो viviparous होते है वो egg lay नहीं करते है यह क्या करते है direct baby को birth देते है ठीक है मतलब direct development है egg नहीं देंगे direct जैसे humans के अंदर direct baby को birth दिया जाता है तो Eutherian Mammals are viviparous तो answer is B Next है cup shaped chloroplast जो cup shaped किस के अंदर present होता है तो cup shaped chloroplast होता है वो clamidomonas के अंदर होता है अब जो clamidomonas है वो क्या है clamidomonas एक genus है green algae का जो कि जिसके अंदर 325 species आती है unicellular flagellates ठीक है जो कि कहाँ पर होता है stagnant water के अंदर रोके होए पानी के अंदर clamidomonas पाए जाता है ठीक है उस clamidomonas के अंदर अब इस image जो आपको image शोरी है उसके अंदर उस image में आप देख सकते कि जो cup shaped का chloroplast present है clamidomonas के अंदर answer is B next है common name of fungi fungi का common name क्या है common name है mushroom coral तो इसका answer A mushroom coral is fungi next question है smallest proteinaceous infectious particles is known as तो इसका answer है prions अब prions होते क्या है prions एक misfolded proteins होते है जिनके पास ability होती है जो normal proteins present है ना हमारे body के अंदर उससे change होके एक misfolded shape का protein बना देते है और ये normally fatal होते है ठीक है और क्या करते है neuro degenerative disease जो है humans के अंदर cause करते है और other mammals के अंदर just by transmit their misfolded shape अपनी जो misfolded shape होती है उसको transmit कर देते है किस से normal shape of protein से तो ये उते है prions अब बाद आती है इसका answer तो होगा prions अब viroids और virus क्या होते है viroids होते है viroids consist of small naked single stranded RNAs होते है जो क्या करते है disease करते है plants के अंदर virus एक microscopic infectious agent है जो क्या करते है replicate करते है सिरफ host के अंदर अगर host नहीं है तो वो replicate नहीं करेगा तो virus infects all type of life forms next question है कि shuffner dots observed in erythrocytes are due to जो shuffner dots होते है वो absorbed होते है erythrocytes because of the malaria malaria की वज़े से जब malaria होता है तो malaria की वज़े से यहाँ पे shuffner dots बन जाती है अब यह जो shuffner dots होती है यह really important होती है for the identification of the species जो की malaria कोज करता है malaria parasite कोज करता है अगर हम यह diagnosis में देखते है कि shuffner dots वाली stage अगर दिख रही है तो इसका मतलब malaria से infect हो चुकी है तो यह इस concern भी next question आता है कि trabeculated endodermis is found in तो यह epidermis होती क्या है पहले पता होना चाहिए यह trabeculated epidermis वो epidermis होती है जो की interrupted होती है by a large intercellular space मतलब endodermis के अंदर बड़े-बड़े intercellular space होते है जिसमें air cavities बोल देते हैं उनको air cavities present होते है intercellular space present होते हैं endodermis के अंदर जैसे इस figure में देख सकते हो कि endodermis में large spaces present है तो इसको बोलते हैं trabeculated endodermis तो यह में लिए होती है silaginaila के अंदर answer is B bacteria phage क्या है bacteria phage is bacteria phage एक virus है बच्चे गल्दी कहते हैं इसको bacteria समझ लेते हैं तो bacteria phage एक virus है phage means virus जो की bacteria को infect करते है phage वो virus जो bacteria को infect करते है और अपना genetic material उस bacteria जो की वो virus का host है उस bacteria के अंदर insert कर देता है और उसको infect कर देता है फिर वो bacteria उस virus के genetic material को multiply करता है और number उसका बढ़ा देता है मतलब रिप्रोड़क्शन करवा देता है तो it is a virus which infect bacteria तो इसका answer है B next question is number of cranial nerves found in frogies frog के अंदर कितनी cranial nerves present होती है तो होती है 20 20 cranial nerves mainly found in the frog तो answer is C next question है कि hormone कौन सा है जो help करता है insect की metamorphosis में तो metamorphosis क्या होती है metamorphosis एक वो profound change है किसके अंदर from one state जब देखो जब कोई भी एक organism एक stage से दूसरी stage में जाता है during life cycle तो एक profound change आता है जैसे अब butterfly की बात करते है तो butterfly की जब development होती है जब उसके egg में से hatch करता है एक organism जिसकों एक stage जिसकों caterpillar बोलते है वो caterpillar caterpillar से pupa ठीक है pupa से adult बनता है तो वो एक caterpillar से pupa वो metamorphosis ये जो stages है series of events जो है जो है नशकों मने metamorphosis बोला ठीक है तो metamorphosis कर ले के लिए इंसेक्ट के अंदर कौन सा hormone responsible है तो कौन सा hormone responsible है वो होता है एक डाइसोन एक होर्मोन होता है जो कि metamorphosis करवाता है जो ये series of events जो कि stages को complete करवाई रहा है इस cancer अभी उसके बाद एक थायरोक्सिन और फिर्मून क्या है थायरोक्सिन एक होर्मून है जो कि थायरोइड ग्लैंड से रिलीज होता है ठीक है और वो blood stream के अंदर एंटर करता है जब एंटर करता है तो वो various organs में travel करता है जैसे कि liver और kidney जहां पर वो convert हो जाता है biological action perform करते हैं उसके पर फिरोमोन्स फिरोमोन्स क्या होते हैं फिरोमोन्स एक chemicals होते हैं जिनके पास ability होती है होर्मोन जैसा काम करने की लेकिन body के बाहर ठीक है तो body के बाहर secret होते हैं वो individual की body के बाहर और वो क्या करते हैं impact the behavior of receiving individuals ठीक है आंट्स का case ले लो आंट्स जो चीटी होते हैं चीटी हैं क्लाइन में चलती हैं तो आगे वाली चीटी जो है chemical release करते हैं जो की hormone का काम करता है जो पीछे वाली चीटी को बताता है कि मैं इस direction में जा रही हूं तो एक chemical messenger ही है जो की body के बाहर release हो रहे है नेक्स्ट है ovule, ovule in which micropyle lies at one end with chaliza and hyalum light opposite end ठीक है मतलब हमें इस question से पहले मैं कुछ आपको कुछ terms बताता हूं और type of ovule बताता हूं कि ovule जो है वो कुछ types के होते हैं six types of ovule actually present होते हैं जैसे सबसे पहला होता है orthotropus जिसको हम atropus ovule भी बोलते हैं जैसे आप image में देख देख के समझना है जो image आपके सामने display हो रही है तो उसमें आपको देखना और जो मैं समझा रहा हूं उसको समझो orthotropus ovule जिसको हम atropus ovule भी बोलते हैं अभी यहाँ पर ortho का मतलब होता है straight ठीक है straight ट्रोपस का मतलब होता है कि turn ठीक है straight turn अभी यहाँ पर देखो क्या है जो यह जो type of ovule है जिसको हम orthotropus बोल रहे हैं इसमें क्या होता है जो body होती है ovule की वो straight होती है ठीक है straight इसमें hyalum चलाजा and micropile वो एक ही line में जो हैं वो लाई करते हैं एक ही line में लाई कर रहे हैं ठीक है इसके example भी note कर चकते हैं आप polygonum तो question में next time question में भी आ सकता है कि polygonum के अंदर कौन से type का ovule present है तो orthotropus type का जिसमें हमारे पास चलाजल, hyalum और micropile जो है एक ही straight line में लाई करते हैं तो body of the ovule become completely inverted यहां पर क्या होता है वो ovule की body पूरी completely invert हो जाती है जैसे कि आप इस image में देख सकते हो जब development होती है तो क्या होता है micropile जो होता है वो बिल्कुल close आ जाता है hyalum के बिल्कुल नजदीक आ जाता है तो उसके बाद next आता है hemianatropos, hemi का मतलब ही होता है अदा, ठीक है hemitropos ovule भी बोलते हैं इसको तो इसमें क्या होता है body of the ovule is placed कहां पर transversely at right angle अब आप देख सकते हैं कि यहां right angle पड़ा हुआ है funicle के, ठीक है funicle के right angle होता है, तो micropile and chalazal end straight line अगर हम micropile और chalazal end की बात करें तो वो तो straight line में है ठीक है, और funicle के 90 degree इसको बोलते हैं hemianatropos उसके बाद आता है campilotropos, campilotropos में क्या होता है, curved vule present होता है जहां पर micropile almost touch करता है ovule को, ठीक है, उसके बाद आता है amphitrophos, amphitrophos में क्या होता है, जो body होती है embryo की, वो curved हो जाती है और horse shoe shape की दिखती है, पूरी curved हो जाती है, ठीक है horse shoe shape की दिखेगी, और उसके बाद आता है circinotrophos, जिसमें क्या होता है in this type length of the funicle increased और वो cover कर लेती है पूरे के पूरे ovule को, ठीक है, आप इस image में देख सकते हैं, जा circinotrophos होता है, circinotrophos में पूरा 360 गोंगे, वो पूरा cover हो गया जो उसकी lining है न, वो उस ovule को पूरा cover कर लेती है इस प्रांसर orthotrophos जिसमें क्या हो रहा है कि body of the ovule अब इसमें क्या है, micropyle जो है, lie at one end और चलाजा और hyalum जो है opposite end पे है next है, the two main components of lichens are अब lichens क्या है, lichens हमें पता है mutual relationship है, algae और fungi का तो इसका अंसर है algae और fungi D जो की एक lichens जो हमें पता है कि indicator भी होते है, pollution की मतलब lichens वहां होते हैं जहां पर pollution बहुत ही कम होते है, वहां नहीं ग्रो कर पाते हैं जहां पर pollution की pollution का जो pollution जब उजाद है, एक चाहता है, pectin is absent in which bird इन में से कौन सो बढ़रे से में pectin absent होता है pectin होता क्या है, pectin is structural acidic heteropolysacuride carbohydrate, जिसमें क्या होता है it contains, मतलब ही किस में present होता है primary and middle lamella and cell wall of the mainly terrestrial plant, अब यहां पर बात करें birds की, यहां पर ऐसा कौन सा बढ़रे से में pectin absent होता है, वो pectin होता है kiwi, kiwi के अंदर जो है, वो pectin absent होता है next आते है, nostoc, nostoc is a type of now nostoc क्या है nostoc जो है जिसको हम anabina nostoc भी बोलते है वो एक blue green algae है, तो answer is a यह जो blue green algae है, इसको हम cyanobacteria भी बोलते हैं, इसके पास specialized cell present हो, जिसको हम heterocyst बोलते हैं, वो heterocyst nitrogen succession में help करते हैं जो कि plant के लिए useful है next आते है, pneumatic bones pneumatic bones और founding, pneumatic bones क्या होती है pneumatic bones, वो bones होती है जो birds के अंदर present होती है जिनके अंदर air cavities present है, जो cavities cavities के होने की वदेशे bone में, उसको light weight का बना देती है, और वो light weight जो है, light weight की वदेशे birds जो है, वो fly कर पाते है लेकिन जो pneumatic bones है वो humans में भी present होती है, pneumatic bones humans में जैसे maxilla हो गया frontal bone होगी, sphenoid bone जो nose की bone होती है वो bone होगी, ethmoid bone, यह भी सारी pneumatic bones है, ऐसा नहीं है, यह birds में present है हमारे facial bones में भी pneumatic bones होती है 3-4 types की pneumatic bones है यह ऐसी bone होती है, इसके अंदर air cavities present होती है उसको lightened weight बना देती है तो यह mainly present होती है pigeon एक bird है, तो pigeon के अंदर present होगी next question है कि crossing over जो होती है occurs in muses during muses के किस stage में हमारे पास crossing over होती है तो crossing over mainly prophes 1 में होती है लेकिन अब next time question है आ सकता है कि prophes 1 का कौन सा ऐसा stage है क्योंकि prophes में भी अगे 5 तरह के stages होती है prophes 1 में of muses 1 तो वो 5 तरह के stage होती है leptotene, zygotene, pacitene, diplotene और diokineses ठीक है तो अगे question हा सकता है कि prophes 1 के किस stage में crossing over होती है तो हो है pacitene, pacitene stage के अंदर crossing over start होती है लेकिन crossing over बनने के लिए structure बनता है ठीक है वो structure start बनना पहले start होता है लेकिन crossing over starts होती है वो pacitene में होती है next question is which of these is well preserved in fossil इन में से कौन सा ऐसा यहां इन में से option है जो की fossil में well preserved रहते है अब देखो वो है pollen grain ऐसा इसलिए है जो pollen grain है pollen grain एक तुम्हें पता है male gametophyte है तो male gamets इसके अंदर से male gamet निकलते है तो pollen grain का जो structure होता है उसके जो बाहर की layer है उसमें एक special type का protein होता है protein से बने जिसके पोरो पोलेनीन बोलते है वो पोरो पोलेनीन वो उस pollen grain को harsh environment से जो है वो बचाता है तीक है उस protein के वाज़े से वो long time के लिए जो है वो survive भी कर पाता है इसलिए fossils में सबसे ज़्यादा preserves है वो pollen करें रहता है because of the presence of sporopolline in protein next question है motile sperms of pyla is known as motile sperm pyla के अंदर वो होता है upirine ठीक है upirine इसका अंसर है upirine लेकिन अब मैं आपको तीन और type के sperm बताऊंगा जो इसके अंदर present होते है जैसे upirine तो बताती है upirine जैसे आप image में देख सकते है upirine जो sperm है उसकी long tail होती है और उसके tip के उपर एक spiral shape की body present होती है इसको बोलते है upirine sperm लेकिन इसके अलावा दो type की और sperm है upirine, parasperm और oligopirine sperm ठीक है जो upirine sperm होता है body के end पे more than two flagellas, एक tuft of aft of tail, एक flagella की tail present होती है जिसको हम A-pirine बोलते है और इक होते है oligopirine जिसमें जो head होता है उसका round shape का होता है oval shape का होता है लेकिन उसके पास A की tail होती है और कैसे differer करता है upirine से oligopirine जो है उसकी जो body है upirine के अंदर spiral body और oligopirine के अंदर circular और oval body present होती है तो इसका answer जो है वो upirine है जो की पाहिला का motile spawn है तीक है next question है dwarf male is found in dwarf male जो है वो किसमें बाइद आता है OC, letoria में, ectocarpus में polysiphonia में या फिर udogonium में जो dwarf male होता है न dwarf male actually है कि dwarf male small short enthridium producing filament है वो filament है छोटा सा जो की enthridium produce करता है जो की attach होता है near the eugonium जो female sex organ होता है उसके साथ attach होता है यह जो dwarf male है यह कहाँ से derive होता है यह derive होता है repeated cell division of multiflagellate जो multiflagellate endrospores present होती है न वहाँ से उसकी जो repeated cell division होती है न वहाँ से एक dwarf male arise होता है वहाँ से derive होता है जब eugonial mother cell डिवाइड होते हैं और वो एक swollen omonium बनाते हैं जो कि एक supporting cell के साथ bind होते हैं तो इसका अंसर है dwarf male जो है dwarf male is mainly present in oodogonium next question है bryophytes are also known as bryophytes जो होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं उनको हम amphibians of plant kingdom भी बोलते हैं जैसे amphibians वो species होते हैं जो कि that can live both on earth में भी और water में भी लेकिन जो bryophytes हैं bryophytes इनको बोलते हैं amphibians of plant kingdom क्यों क्यों क्योंकि ये इस plant की species जो हैं they can live in both soil में भी और water में भी क्योंकि इनको sexual reproduction करवाने के लिए water की जूरत होते हैं इसलिए हम इनको बोलते हैं amphibians of plant kingdom next है in which of the following examples heterospory is found इनमें से कौन साइस example है इसमें heterospory होती है अब heterospory क्यों होती है heterospory is a production of sports मतलब दो sports बनेंगे during gamet formation वो दोनों different size के होंगे different size के sports होंगे male और female sports होंगे जिसमें either male बड़ा है फिर female बड़ी होगी size का difference होगा shape का difference होगा तो वो mainly होता है silaginela में और marsalia में next है water vascular system is a trait of water vascular system किसका trait है water vascular system mainly treat है echinoderms का जो कि starfish है starfish के अंदर एक special type of vascular system present होता है जो कि water vascular system बोलता है इसमें special type की तुम जह सकते हो pipelines present है tumules present है एक special types के तो वो example है तो वो एक special character है echinoderms का next है paxenia causes क्या cause करती है paxenia paxenia cause करती है rust disease तो इसका अंसर है a इसका अंसर है a rust disease walvox क्या है walvox अक्चली है क्या है walvox is walvox एक polyphyletic genus है कि इसका chlorophyte green algae का जो कि belong करता है family walvox यस है and it forms एक spherical colony बना लेता है जिसके अंदर 50,000 cells present होती है कि तो इसका क्या होगा colonial form है तो अंसर है इसका D next आता है कि edible part of the fruit coconut is तो coconut के अंदर edible part क्या आता है जिसको हम खाते है लोग जिसको हम use करते है वो है endosperm तो अंसर है इसका B endosperm next question है कि winged pollen grains are found in winged pollen grains किसमें पाए जाते है तो pinus एक plant है जिसमें winged pollen winged pollen पाए जाते है अब winged pollen होते क्या है winged pollen जो होते है वो pollen grains pollen grain के हमें बता है दो layer होती है exine और intime जो बाहर के लिए रहा इसको हम outer exine बोलते है वो exine का extended part होता है ठीक है दो lateral sides से एक winged like structure निकल रहाता है pollen grains का जिसकी वोदे से हम इसको बोलते है winged pollen ठीक है यह characteristic feature है pinus का pinus के अंदर winged pollen पाए जाते है तो answer is B next question है unique character of analytes analytes का unique character है जो कि nephridia है अब different type of nephridias present होते है analytes अंदर जैसे आब इस diagram में देशकते हैं लग type के nephridias present है answer इसका nephridia answer इसका nephridia जो कि एक unique character है ने लेटागा next question है litmus litmus is obtained from अब litmus कहां से obtained होता है litmus actually obtained from lycan कुछ processes होती है वो process complete करने के बाद हमें एक litmus मिलते है वो process mainly कहां से obtained होता है lycan से कर दो करें लो करने मैं